नमस्कार दोस्तों, मैं RohanSharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं 27 फरवरी 2023 के बारे में। 27 फरवरी 2023 के इस दिन को किस तरह से और ज्यादा अच्छा निकालना है, कौन सी वैदिक रेमेडीज आज आपके लिए मददगार रहेंगी, कौन से एंजल नंबर और अफर्मेशन आज के दिन को और ज्यादा आसान बनाने की कोशिश करेंगे, और साथ ही साथ कौन सा है गोल्डन विश टाइम और क्या करना है वास्तु का उपाय जिससे घर की परेशानियां थोड़ी सी कम हो जाएं और आप सभी एक अच्छा जीवन बिता पाएं। सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में, अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज आपसे मिस ना हो जाए। सबसे पहले देखिए, देख लेते हैं सोमवार का दिन रहेगा, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट दिन जाने वाला है और साथ ही साथ आसान दिन यहां पर नहीं दिखाई देता, मेहनत भरा दिन रहेगा, काफी ज्यादा आप कह सकते हैं कि स्ट्रगल महसूस होगा, अनस्टेबिलिटी महसूस होगी और दिमाग बहुत तेज चलाना पड़ेगा किसी भी काम को करने के लिए, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। आज के दिन में अगर आप लेजी हो गए, आलसी हो गए या फिर आपने किसी काम को टालने की कोशिश कर दी तो समझ लीजिए कि आप अपना एक बहुत बड़ा नुकसान यहां पर कर रहे हैं, क्योंकि यहां पर आप सभी जितना फास्ट फॉरवर्ड मूव करेंगे उतना ही ज्यादा अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ आज के इस दिन में आप सभी को एक और विशेष चीज का ध्यान रखना है कि जब भी आप किसी भी काम में इन्वॉल्व हो उसे पूरा करने का प्रयास करिएगा और आज के दिन स्पेशली किसी गलत काम में हाथ मत डालिएगा, क्योंकि आज के दिन में अगर कोई भी गलत काम करते हैं तो उसका बहुत भारी नुकसान आपको झेलना पड़ सकता है। इस बात का विशेष ध्यान आप सभी को रखना होगा। आज के दिन को और ज्यादा बेहतर बनाने के लिए, अपने आप को और ज्यादा स्टेबल करने के लिए और इस सोमवार के दिन की टेंशन्स को कम करने के लिए कौन-कौन से उपाय करने हैं नोट कर लीजिएगा प्लीज। सबसे पहले किसी भी विशेष कार्य से बाहर जाते हैं या फिर किसी मीटिंग में जाना है, कोई डील साइन करनी है, कोई भी अच्छा कार्य करने की कोशिश करनी है, आज के दिन में आप लाइट कलर का इस्तेमाल करिएगा। White colour, grey colour, light blue colour, light yellow colour आपके लिए काफी शानदार रहेगा। इसमें से कोई भी कलर आप आज पहने डेफिनेटली बहुत अच्छे रिजल्ट यहां पर देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ चंदन का टीका अपने माथे पर जरूर लगाइएगा, बिल्कुल भी भूलिएगा मत, क्योंकि आज के दिन में सफेद चंदन या पीला चंदन जो भी मिल जाए आप सभी को अपने माथे पर जरूर लगाना है। आज पूरे दिन में जब भी मौका मिले केसर वाले दूध का सेवन जरूर करिएगा, मतलब कि थोड़ा सा सोने से पहले या उठने के बाद या दिन में कभी भी अगर मौका मिल जाए केसर वाले दूध को जरूर पीजिएगा। इससे दिन में जो ताजगी आपकी रहेगी, आपके शरीर में जो एक स्फूर्ति रहेगी, उससे आपको पता चलेगा कि दिन का ऑरा कितना अच्छा जा रहा है और आप सभी कितना अच्छा महसूस करते हुए नजर आ रहे हैं।
साथ ही साथ आज के दिन में अगर पॉसिबल हो पाए तो आटे का दान जरूर कर दीजिएगा। किसी भी जरूरतमंद को थोड़ा सा आटा आज दान में दे दीजिएगा। इससे आपके सप्ताह की जो ये शुरुआत रहेगी ये काफी ज्यादा शानदार रहेगी और आप सभी एक अच्छे लेवल पे अपने आप को स्ट्रेस फ्री महसूस कर पाएंगे। आज का जो दिन रहेगा, इस दिन में आप सभी अपने स्ट्रेस को और कम करना चाहते हैं तो पूरे दिन में जब सारे काम हो जाएं उसके बाद शाम के समय में अपने घर के मंदिर में थोड़ी सी प्रार्थना अपनी तरफ से जरूर कर लीजिएगा, ये काम जरूर करें। और रात को सोने से ठीक पहले अपने सोने के जहां पे आप सोते हैं वहीं पर साम पास में तांबे का एक लोटा पानी का भर करके जरूर रखिएगा और अगले दिन सुबह उस लोटे को किसी पौधे में प्रवाहित कर दीजिएगा। ये छोटा सा काम करना है, काफी ज्यादा अच्छे रिजल्ट मिलेंगे एंड दिन वाकई में काफी शानदार जाता हुआ नजर आएगा। अब चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के एंजल नंबर के बारे में। आज का एंजल नंबर आप सभी के लिए काफी शानदार रहने वाला है क्योंकि एक नई शुरुआत को इंडिकेट करने वाला नंबर है और आप सभी को नए रास्ते दिखाने वाला नंबर रहेगा, नई पॉजिटिविटी दिखाने वाला नंबर रहेगा। नोट कर लीजिएगा प्लीज, 11696 बहुत इंपॉर्टेंट नंबर है, बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव नंबर है। और आज के दिन में आप सभी को क्या करना है, इस नंबर को 3 से 4 बार रिकॉल करना है। और जब जब आप इस नंबर को रिकॉल करेंगे तब तब आप अपने फाइनेंशियल बर्डन से अपने आप को फ्री करने की कोशिश करिएगा, मतलब वो महसूस करिएगा कि you are getting free from your financial burden और आप सभी अपने आप को पॉजिटिव और रिलैक्स समझने की महसूस करिएगा, आप सभी के लिए बहुत अच्छा रहेगा। आज के दिन का जो अफर्मेशन है ये भी आप सभी के लिए काफी ज्यादा पॉजिटिव रिजल्ट देने वाला काम करेगा और आप सभी को यूनिवर्स के साथ कांटेक्ट बनाने में और अपने कामों को आसान बनाने में मदद करता हुआ नजर आएगा। नोट कर लीजिएगा प्लीज, आज का अफर्मेशन क्या है? I am in tune with the flow of universe. I am in tune with the flow of universe, ये आपको बोलना है एंड डेफिनेटली आप सभी इसी फ्लो के साथ आगे बढ़ते चलेंगे और अपने इस दिन को और भी ज्यादा शानदार बनाते हुए नजर आएंगे। आज के दिन का मैजिकल टाइम जो गोल्डन विश टाइम है ये कौन सा रहेगा, नोट करिएगा प्लीज। देखिए सोमवार का दिन है और सबकी विश बड़ी आसान रहेगी कि हमारा काम पूरा हो जाए, हमारे टारगेट पूरे हो जाए, हम एक अच्छे लेवल पे अपने आप को स्टेबल कर पाएं और आने वाले समय को बहुत अच्छे से निकाल पाएं। डेफिनेटली ये सारी विशेष अगर आपकी हैं तो ये रहा आपका समय, सुबह ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट से लेकर के बारह बजकर पंद्रह मिनट तक का बीच का समय काफी शानदार समय है। इस समय में आप अपनी इन विशेष को बोलते रहिएगा और अपने टारगेट को पूरा करने की कोशिश करिएगा। आप सभी को बहुत ही ज्यादा अच्छे रिजल्ट यहां पर देखने को मिलेंगे। अब बात कर लेते हैं आज के दिन में वास्तु का कौन सा उपाय आपको करना है जो कि आप सभी के लिए काफी ज्यादा मददगार रहेगा और घर के लड़ाई झगड़ों को कम करने की कोशिश करेगा, घर में एक सकारात्मक एनवायरनमेंट बनाने की कोशिश रहेगी। देखिए हम सभी के घर में लेट बाथ होते ही होते हैं, हम सभी के घर में अटैच लेट बाथ भी होते हैं और हम सभी के घर में परेशानियां रहती ही रहती है या छोटी-छोटी गलतियां हम अपने टॉयलेट में कर लेते हैं कभी-कभी, जिसकी वजह से एक अनस्टेबिलिटी यहां पर हमें लाइफ में और हमारे घरों के अंदर देखने को जरूर मिलती है।
क्या क्या आपको करना है जिससे कि आप सभी का काम आसानी से बनता रहे, लड़ाई झगड़े ना हो, और किन चीजों को आपको सही करना है। सबसे पहली चीज, अगर आपके घर में अटैच लेट बाथ है या आपके घर में किसी भी तरह का टॉयलेट है और आपके रूम के बिल्कुल सामने है, तो एक चीज का विशेष ध्यान रखिएगा कि पहली चीज कि टॉयलेट के दरवाजे हमेशा बंद होने चाहिए, कभी भी खुले ना रहें। दूसरी चीज, जब भी आप रात को सोते हैं, जब भी आप कहीं कभी भी दिन में रात को सोते हैं तो सोते समय अपने पैर जो हैं वो टॉयलेट की तरफ आपको नहीं रखने हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। खासकर अटैच लेट बाथ की मैं विशेष बात कर रहा हूं, सबके बेडरूम में अटैच लेट बाथ होता है, तो आपको उस समय ये ध्यान रखना है कि जब भी आप उस पर सोएं तो आपके बिल्कुल पैरों के सामने टॉयलेट ना हो। ये बहुत ज़्यादा नुकसान देता है, बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी क्रिएट करता है और इसकी वजह से आप सभी को काफ़ी ज़्यादा परेशानियां हो सकती हैं। इसके अलावा यहां पर देखा जाए तो तीसरी चीज आपको क्या करना है, टॉयलेट कभी भी आपका गीला नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। और खासकर उसके अंदर गीले कपड़े नहीं रखे हुए होने चाहिए, इस बात का आपको सबसे ज्यादा ध्यान रखना है। जितना हो सके टॉयलेट क्लीन रखें, खुशबूदार रखें और उसके अंदर किसी भी तरह की गंदगी ना रखें, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। इसके अलावा आज के दिन में आप सभी को एक और विशेष उपाय करना है जिससे कि घर में एक सुख और शांति बनी रहेगी। वो क्या है, आप सभी को आज के दिन में पानी लेना है, उसमें थोड़ा सा मिल्क यूज करना है और उसके बाद दूध और पानी का जो मिश्रण है उससे आपको घर में छींटे देने हैं हर जगह पर, ताकि घर में थोड़ी सी शुद्धि आएगी। आप चाहे गंगा जल भी यूज कर सकते हैं, चाहे गुलाब जल भी यूज कर सकते हैं, वो भी काफी ज्यादा अच्छा रहेगा और डेफिनेटली आपके लिए काफी ज्यादा पॉजिटिव रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। सो ओवरऑल दिन बहुत अच्छा है, थोड़ा सा स्ट्रगलिंग है, थोड़ा सा मेहनत करने वाला दिन है, बट मेहनत से कतराना नहीं है, आज आगे रह करके मेहनत करनी है। आप सभी को बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिलेंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। इसके अलावा कुछ भी पूछना चाहते हैं, कुछ भी जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।